तो बच्छा वह हम करने वाले है 23 कुछन और यह क्या कह रहा है कि street light bulb is fixed on a pole of 6 meter अब यहां पर एक bulb है 6 meter का यह street light है यहां पर let's suppose यह 6 meter का यहां से यहां तक 6 meter का और यहां इसके उपर bulb है ठीक है ठीक है if a woman of height 1.5 meter cast a shadow of 3 meter अब यहां पर कई woman खड़ी है थोड़े बाल बना लेते हैं जिसके height किते हैं 1.5 है और इस पर अगर light पड़ रही है तो यह कितनी cast कर रहे है shadow यह कर रहे है यहां पर 3 meter ठीक है तो मुझे बोल रहे है कि how far she is away from the base of the pole तो यहां से यहां तक इस base of the pole से यहां तक इसके कितनी distance है let's suppose इसको max ले लेता हूँ ठीक है तो यह देखो दो triangle बन गए मेरे पर मैं यहां पर इसको नाम दे देता हूँ A, B, C, D, E तो देखो यहां पर A, B, C और E, D, B है ना तो मैं लिख लेता हूँ in triangle A, B, C and triangle E, B, D तो यह दोनों एक दूसरे के क्या होंगे अब देखो woman यहां पर खड़ी वी तो यह दोनों एक दूसरे के parallel ले ना तो मैं बोल सकता हूँ कि यह दोनों triangle similar होंगे और देखो same Woman of heart of skull और एक ही जगा पर, same place पर देखो ना एक ही जगा पर दोनों के दूसरे खड़े वे हैं तो देखो इससे भी फरक पड़ता है देखो पहले तो यहाँ पे यह दोनों parallel है तो obvious सी बाते यह वालर triangle और यह पूरा triangle यह क्या होगा? Similar हो जाएगा, तो मैं यहाँ से देखो करता हूँ, तो मैं यहाँ से लिख सकता हूँ BD जो होगा, देखो यह BD जो होगा, आपको ऑन यह पूरा BC के, ठीके? और यहाँ पे जो ed होगा यह किसका ac के अब मुझे क्या dc निगालना है अब निगालते हैं कोई दिक्कत की बार में है तो bd कितना है मेरा 3, bc कितना है देखो मेरा bd plus dc equals to ed कितना है मेरा 1.5 और ac कितना है मेरा 6 cm तो बस हो गया है यहां पर देखो 3 upon 3 प्लस यह मैं x ले लेता हूं equals to 1.5 upon 6 ठीक है मैं इसको इधर इस point हटाया नीचे 0 बढ़ाया है तो 5 3 जा 15 और 5 1 जा 5 2 जा 3 1 जा 3 4 जा 12 ठीक है इधर इधर cross multiply करता हूं तो यह हो जाएगा 4 312 यह हो जाएगा 3 प्लस x यह 3 इधर जाएगा तो x की value हो जाएगी 9 तो यह जो x है यहां से dc यह कितना है 9 meter थोड़ा दूर है तो देखो कितना easily मैंने यह answer लिया है